बॉलीवुड एक्ट्रेस कैटरीना कैफ इन दिनों विक्की कौशल के साथ अफेयर की खबरों को लेकर काफी चर्चा में है। दोनों को अक्सर साथ में स्पॉट किया जाता है। दोनों की डेटिंग की खबरें बड़े ही जोरों शोरों से सामने आ रही है। इन्हीं खबरों के बीच अब कैटरीना कैफ दुल्हन के जोड़े में सजी हुई नजर आई। साथ ही अमिताभ बच्चन और जया बच्चन ने उन्हें मंडप तक पहुंचाया। इस शादी में साउथ के कई बड़े स्टार शामिल हुए। वहीं कुछ फोटोज में अमिताभ बच्चन और जया बच्चन साउथ इंडियन लुक में शादी में डांस करते हुए नजर आ रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि क्या कटरीना कैफ ने छुपते छुपाते शादी कर ली है और सबसे बड़ी बात, दूल्हा कौन है? अगर आप ऐसा कुछ सोच रहे हैं तो मत सोचिए, क्योंकि कटरीना की शादी असली में नहीं हुई है, बल्कि एक एड की शूटिंग के लिए हुई है। हाल ही में कटरीना कैफ की कुछ तस्वीरें सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है। तस्वीरों में कटरीना दुल्हन बनी बैठी है और अपने दोस्तों के साथ पत्ते ताश खेलते हुए नजर आ रही है। तस्वीरों में कटरीना दुल्हन के जोड़े में बेहद खूबसूरत नजर आ रही है। कुछ अन्य फोटोज में अमित जी और जया जी दुल्हन बनी कटरीना को मंडप तक ले जाते हुए नजर आ रहे हैं। खबरों की माने तो ये फोटोज एक ज्वेलरी एड की शूटिंग के दौरान की है। अमिताभ बच्चन ने भी इस शूटिंग के दौरान की कुछ तस्वीरें शेयर की है, जिसमें वो साउथ के सुपरस्टार्स के साथ नजर आ रहे हैं। ये तीनों सुपरस्टार साउथ फिल्म इंडस्ट्री के तीन दिग्गजों के बेटे हैं। इनमें तेलुगु सुपरस्टार अक्किनेनी नागेश्वर राव के बेटे नागार्जुन हैं। उनके अलावा कन्नड़ सुपरस्टार डॉक्टर राजकुमार के बेटे शिवराज कुमार है और तीसरे तमिल सुपरस्टार शिवाजी गणेशन के बेटे प्रभु है। अब जब चार अलग-अलग फिल्म इंडस्ट्री के सुपरस्टार एक साथ नजर आ जाए तो यह किसी ऐतिहासिक पल से कम नहीं है। इस पल को अमिताभ बच्चन ने अपने और जया जी के लिए ऐतिहासिक बताया है और इन तीन सुपरस्टार बेटों के साथ काम करके वो बड़ा गर्व महसूस कर रहे हैं। वर्क फ्रंट की बात करें तो कटरीना कैफ फिल्म सूर्यवंशी में नजर आने वाली है। रोहित शेट्टी के निर्देशन में बन रही इस फिल्म में कटरीना के साथ अक्षय कुमार नजर आएंगे। यह फिल्म 27 मार्च 2020 को रिलीज होगी। वहीं अमिताभ बच्चन जल्द ही फिल्म झुंड में नजर आएंगे। फिल्म का पोस्टर और टीजर रिलीज हो चुका है। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन एक फुटबॉल कोच की भूमिका में नजर आएंगे, जो गरीब बच्चों को प्रेरित करके फुटबॉल टीम की शुरुआत करते हैं। झुंड के अलावा अमिताभ बच्चन गुलाबो सिताबो और चेहरे में भी नजर आने वाले हैं। और भी ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें Gajab Khabre.